यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम् परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम् धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे।
ओम शांति। स्वामी विवेकानंद के जीवन की बात याद आती है कि स्वामी विवेकानंद जब अमेरिका गए और वहां से जब लौट रहे थे, वाया लंदन होकर के आ रहे थे, वहां उन्हें एक सभा को संबोधित करना था। जब वहां गए तो क्या देखते हैं कि भरी सभा में गीता का अपमान किया है। सबसे नीचे गीता को रख दिया, बाकी सारे शास्त्र ऊपर रखे, टाइप टॉप पर बाइबल को रखा और भरी सभा में हंसी उड़ाई कि आपकी गीता भी आउटडेटेड है, हमारी बाइबल टॉप पर है। आज की दुनिया का कोई डिस्चार्ज बैटरी वाला वहां होता था तो क्या करता था? कैन यू इमेजिन क्या करता था? हंगामा शुरू कर देता था, मारपीट आरंभ कर देता था, किताबों को फाड़ना चालू कर देता था और हर न्यूज की हेडलाइंस में आ जाता था कि गीता का अपमान और इतना तोड़ फोड़, इतना मारपीट हो गई। और उसका इंपैक्ट भारत में क्या होता था? इनोसेंट लोग मारे जाते थे। ये डिस्चार्ज बैटरी का कमाल है। परंतु स्वामी विवेकानंद चार्ज बैटरी थे। उन्होंने क्या किया? मुस्कुराए, मुस्कुराए और कहा, आपने जो गीता का सम्मान किया उसका धन्यवाद कैसे करूं? लोग हंसने लगे, इस व्यक्ति को इतना भी समझ नहीं कि हमने सम्मान किया कि अपमान किया। स्वामी विवेकानंद आगे बढ़े, नीचे से गीता को खींचा, सारे शास्त्र गिर गए। कहा, आपने तो गीता को फाउंडेशन में रख दिया, अगर गीता को फाउंडेशन से हटाया जाए तो दुनिया का कोई धर्म, कोई शास्त्र टिक नहीं सकता है। The whole situation was changed.
यह है चार्ज बैटरी का कमाल, है ना? यह है स्वधर्म के आधार पर जीने का कमाल। सिचुएशन बदल हो गई। डिस्चार्ज बैटरी वाला परिस्थिति का शिकार बनता है, दूसरों को भी बनाता है, लेकिन चार्ज बैटरी परिस्थिति को मास्टर कर लेता है। आप लोग क्या चाहते हैं जीवन में? परिस्थिति को मास्टर करना चाहते हैं या उसके शिकार बनना चाहते हैं? मास्टर कैसे करेंगे? चार्ज योरसेल्फ। अपनी बैटरी को ये पोटेंशियल, सात गुणों की पोटेंशियल से चार्ज करो। You will be able to master the situation, है ना? मास्टर कर लेंगे, अधीन नहीं होंगे, शिकार नहीं होंगे। और इसीलिए आज से समझ लेना कि जो ज्यादा हंगामा करता है, समझ लेना ये सबसे ज्यादा डिस्चार्ज बैटरी है। उस डिस्चार्ज बैटरी के साथ अपना सर खपाना नहीं है, वो आपकी बैटरी भी डिस्चार्ज कर देगा। इसीलिए चार्ज बैटरी रहो, मुस्कुराते रहो, राइट? आप चार्ज बैटरी बन जाओ and empower them also, empower them with your power. ये है चार्ज बैटरी। सिचुएशन को तो बदल देते हैं, लोगों के एटीट्यूड बदल गए। जैसे ही स्वामी विवेकानंद वहां से चले, लोग उसके पीछे पीछे चलने लग पड़े। ये कौन व्यक्ति है जिसको गुस्सा नहीं आया? लोगों ने गीता को समझना चाहा उसके बाद कि ऐसी क्या गीता की टीचिंग्स है कि जिसके माध्यम से ये व्यक्ति इतना self empowered, strong will power वाला बन गया, सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन हो गया। इसी तरह महावीर स्वामी के जीवन में वो जहां बैठते थे तपस्या करने के लिए, सारा वायुमंडल चार्ज हो जाता था। हिंसक प्राणी उस वायुमंडल में आ जाते थे, वो भी अपनी हिंसक वृत्ति को छोड़कर अहिंसक होकर के पास में हो जाते थे। हम सुनते हैं, ये कहानियां नहीं है, महात्मा बुद्ध के जीवन की बातें हैं। अंगुलीमल नाम का डाकू उसके सामने आया, उसने उसको भी एम्पावर कर दिया। मदर टेरेसा, इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय के फाउंडर को हमने देखा। आज देखो दुनिया में कहा जाता कि दो बहनें इकट्ठी एक घर में नहीं रह सकती। आज इस संस्था में समर्पित होकर के चालीस हजार बहनें सारे भारत भर में हैं।
जहाँ दो बहनें इकट्ठी घर में नहीं रह सकती, आज चालीस हज़ार बहनें मिलकर के एक ही फोकस को लेकर के, एक ही लक्ष्य को लेकर के अगर चल रही है सारे विश्व के अंदर, इससे बड़ा आश्चर्य और क्या हो सकता है। ये क्यों? क्योंकि पिताश्री ब्रह्मा बाबा ने खुद की बैटरी को भी चार्ज किया और दूसरों को भी एम्पावर करना सिखाया कि आप भी अपनी बैटरी को चार्ज करो जैसे मैंने किया है। और स्वामी विवेकानंद ये कहते रह गए, मुझे सौ लोग खाली अपने जैसे मिल जाए, सौ युवा मिल जाए, मैं ये भारत का नक्शा बदल दूँगा। लेकिन अफसोस उस जमाने में उसको सौ लोग नहीं मिले। लेकिन पिताश्री जी ने ये गाइड किया कि जैसे मैंने एम्पावर किया है, अपनी बैटरी को चार्ज किया है, आप लोग भी करो। और ये दुनिया को बदलना है, ये लक्ष्य दे दिया। We have to transform ourselves and when I change the world changes. मेरी कर्मों की सृष्टि बदलने लगती है। हमें दुनिया को बदलने की जरूरत नहीं, इसको बदलूं, इसको बदलूं, इसको बदलूं, बदलने की जरूरत, मैं खुद को तो बदलूं। जब मैं खुद को बदलूँगी तो सब कुछ बदलने लगेगा, है ना। वो एक बार एक पिता अपने कोई काम में बहुत व्यस्त थे और उसका छोटा बच्चा बार-बार उसको आकर डिस्टर्ब कर रहा था, बार-बार कुछ ना कुछ कर रहा था। पिता ने सोचा कि अब इसको कोई, कोई ना कोई बात में बिजी रखना है। तो सामने एक न्यूज़पेपर देखा जिसके ऊपर वर्ल्ड का नक्शा था, फाड़ा और कहा इस वर्ल्ड के नक्शे को जोड़ दो। उसको लगा टाइम लगेगा इसको, तब तक मैं अपना काम पूरा कर लूं। लेकिन देखा पांच मिनट के अंदर बच्चे ने जोड़ दिया। बड़ा आश्चर्य लगा कि तुमको वर्ल्ड का नक्शा पता था, कौन सा देश कहाँ आता है, कैसे तुमने पांच मिनट में कर दिया। बच्चे ने कहा इस वर्ल्ड के नक्शे के पीछे एक व्यक्ति का चित्र था, मैंने व्यक्ति को जोड़ दिया, नक्शा अपने आप बन गया। हम भी अपने आप को चेंज करें और अपने आप को चेंज करके देखें, अपनी कर्मों की सृष्टि बदलने लगेगी और हम दूसरों के लिए भी प्रेरणा स्रोत बन जाएँगे। दूसरे हमसे इंस्पिरेशन लेकर अपने आप बदलना शुरू करेंगे। बाकी किसी को बदलने जाएँगे, किसी को बदल नहीं पाएँगे और उसमें जो फ्रस्ट्रेशन क्रिएट होगा वो बहुत ज्यादा होगा। इसलिए अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो हम ले सकते हैं, यही गीता हमें सिखाती है। और इसीलिए कहा भगवान ने अर्जुन को, हे अर्जुन, स्वधर्म को देख करके भी तू भय करने योग्य नहीं है। तुम दूसरे को चेंज नहीं करो, तुम अपने स्वधर्म के आधार पर जीना आरंभ करो। ये जीवन का संघर्ष उसी के आधार पर करना आरंभ करो, भय करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यही धर्म युक्त युद्ध से बढ़कर अन्य कोई परम कल्याणकारी मार्ग ही नहीं है।
इससे श्रेष्ठ मार्ग, when I change, when I charge my battery, उससे श्रेष्ठ मार्ग दूसरा कोई है ही नहीं। किंतु यदि तुमने ये नहीं किया तो क्या होगा? कीर्ति को भी खोएगा, धर्मयुक्त युद्ध भी नहीं कर पाएगा, हर युद्ध में हार जाएगा, कीर्ति को भी खोएगा और स्वधर्म को भी खो देगा, है ना। और तुम इतना निर्बल हो जाओगे, स्वधर्म माना बैटरी डिस्चार्ज हो गई तो इतना निर्बल हो जाओगे कि हर बार हर परिस्थिति का शिकार बनते जाएंगे। आज व्यक्ति के अंदर फिजिकल इम्यूनिटी कम हो जाती है तो क्या होता है, हर वायरस उसको अटैक करता है, हर रोग का शिकार बनता जाता है। लेकिन अगर फिजिकल इम्यूनिटी हाई है तो कैसे भी वातावरण में चले जाए, कोई वातावरण उसको प्रभावित करने वाले नहीं। ये गीता ज्ञान है। इसलिए भगवान कहते हैं आत्मिक संपत्ति ही स्थिर संपत्ति है। यह ज्ञान योग सांख्य सिद्धांत अनुसार, ये सांख्य योग है, ये वास्तविक नॉलेज है, ये विजडम भगवान देते हैं। और फिर उसके बाद कर्म योग, तिरपनवें श्लोक से आगे कर्म योग का ज्ञान देते हैं और कहते हैं, हे भग, हे अर्जुन, यदि तुम युद्ध में मरोगे, यानी जीवन का संघर्ष करते करते मर भी गए, तो भी तुम स्वर्ग में राज्य को प्राप्त करोगे और युद्ध में जीतोगे, जीवन के संघर्ष में जीत गए तो पृथ्वी पर स्वराज्य भोगोगे। जैसे ये महान हस्तियों ने भोगा पृथ्वी पर स्वराज्य, स्वामी विवेकानंद, महावीर स्वामी, महात्मा बुद्ध, पृथ्वी पर स्वराज्य भोगोगे। आज दिन तक वो स्वराज्य भोग रहे हैं। तो वास्तव में ये संघर्ष, ये युद्ध आसुरी और दैवी संस्कारों के बीच में चलता है। यदि कोई व्यक्ति अपने आसुरी संस्कारों को जीत लेता है तो वह स्वर्ग में भी देव पद को ही प्राप्त करेगा। इतनी उच्च प्राप्ति इससे होती है। इसलिए भगवान कहते सात्विक प्रकृति को लेकर के जियो। फिर आगे कर्म का आधार और विशेषताएं बताते हैं भगवान, और बहुत सुंदर बात कहते हैं और कहा इस कर्म के द्वारा, इस कर्म, इस कर्म माना, इस कर्म माना ये सातों गुणों के आधार पर, स्वधर्म के आधार पर जब व्यक्ति कर्म का करेगा तो कर्मों के बंधन से छूट जाएगा। कर्म का बंधन कैसे बनता है? जब वैल्यूज के बजाय अवगुणों को लेकर के चलते हैं तो बंधन क्रिएट होता है। बंधन से मुक्त होना है तो सिंपल टेक्निक है, तुम वैल्यूज को लेकर के चलो, स्वधर्म को लेकर के चलो, हर कर्म का आचरण स्वधर्म के आधार पर करो तो तुम कर्मों के बंधन से छूट जाएगा।
बंधना चाहते हैं, छूटना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं जीवन में? बंधना चाहते हैं, छूटना चाहते हैं। हर इंसान फ्रीडम चाहता है, लेकिन आज हर इंसान बंधन वाला जीवन जी रहा है। क्यों? क्योंकि अवगुण पर धर्म के वश है, इसलिए बंधन क्रिएट ही होता जाता है। और इतने कॉम्प्लिकेटेड जीवन को अपना लिया है, जीवन शैली को अपना लिया कि अब उसमें से बाहर आना उसको मुश्किल लग रहा है। लेकिन जब ये स्वधर्म को लेकर के जिएगा, कर्म करेगा, तो हर कर्म उसको कर्म बंधन से मुक्त करता जाएगा। इसीलिए कर्म बंधन मुक्त जीवन चाहते हैं। फिर आगे भगवान कहते हैं, इसमें बीज का नाश नहीं है और प्रकृति के पास भी कोई उपाय नहीं कि उसको नष्ट कर सके। इतना पावरफुल ये स्वधर्म के आधार पर जब कर्म करता है व्यक्ति, तो इतना पावरफुल कर्म है कि इसमें बीज का नाश नहीं होता है और प्रकृति के पास भी कोई उपाय नहीं उसको नष्ट करने का। तीसरा कहा, इस कर्म से संपादित धर्म, धर्म यानी इस कर्म से संपादित पुण्य, जो पुण्य अर्जित करता है व्यक्ति, जिसको धर्म कहा, जो वैल्यूज को अर्जित करता है, वो जन्म मृत्यु रूपी महान भय से भी उद्धार करने वाला है। आज मनुष्य को जीवन में सबसे बड़ा भय कौन सा है? The greatest fear कौन सा है लाइफ में? मृत्यु का भय। क्यों? क्योंकि हर इंसान जानता है कि मैंने जीवन पर्यंत इतने अच्छे कर्म नहीं किए हैं जितने बुरे कर्म किए हैं। ये हर कोई जानता है, अपनी लाइफ हिस्ट्री को तो जानते ही है। और इसीलिए जब अच्छे कर्म नहीं हुए हैं तो अगर मृत्यु का नाम लिया तो व्यक्ति भयभीत हो जाता है कि पता नहीं अब यहां से जाने के बाद कौन सा जन्म मिलेगा, कैसा जन्म मिलेगा मालूम नहीं, और वो क्वालिटी ऑफ लाइफ कैसी होगी, वहां सुख मिलेगा दुख मिलेगा। इसीलिए व्यक्ति को मृत्यु का सबसे बड़ा डर होता है। डॉक्टर के पास भी जाता है तो यही कहता है, डॉक्टर साहब मैं मरना नहीं चाहता हूं, मरना नहीं चाहता। क्यों? क्योंकि यहां फिर भी सुख सुविधा तो है, तो सुख सुविधा के माध्यम से भले मैं थोड़ा सहन कर लूंगा, लेकिन मरना नहीं चाहता हूं। इसलिए मृत्यु का भय। लेकिन ये स्वधर्म के आधार पर किए गए कर्म इतने पावरफुल है कि अगर इसमें शरीर छोड़ना भी पड़े तो मालूम है कि इससे भी अच्छी क्वालिटी का जन्म मिलेगा, बहुत अच्छा मिलेगा। तो जन्म मृत्यु रूपी भय से भी उद्धार करने वाला है। नो टेंशन, यहाँ से जाएँगे और अच्छे घर में जाएँगे और अच्छी परवरिश में पलेंगे, वो संस्कार लेकर के जाएँगे, वो प्रकृति के साथ जिएँगे, वहाँ भी औरों को इंस्पायर करेंगे, तो कितना अच्छा। तो मृत्यु का भय होगा। लेकिन इसमें एक बात है, सिर्फ निश्चयात्मक बुद्धि होकर कर्म करने की आवश्यकता है। संशय बुद्धि नहीं हो जाओ, पता नहीं मैंने ऐसा किया तो क्या होगा, उसने क्या कहा, उसने क्या किया, वो क्या कहेगा, वो डोंट डाउट. फेथ के साथ आगे बढ़ो, उस फेथ, अपने में फेथ रखते हुए आगे बढ़ो। स्वधर्म के आधार पर जो कर्म करेंगे उसमें जब फेथ आ जाती है, विश्वास आ जाता है, निश्चय बैठ जाता है, तो और भी अच्छा ही होगा। ये कर्म योग भगवान सिखाता है अर्जुन को। एक बार मेरा एक कार्यक्रम था कहीं पर, और उस कार्यक्रम में विषय था राजयोग। तो हमारे साथ स्टेज पर एक महानुभाव बैठे थे, वो खड़े हुए प्रवचन करने के लिए, अपना भाषण करने के लिए उन्होंने कहा कि भगवान ने हमें कर्म योगी बनाया है, राजयोग से हमारा कोई वास्ता नहीं है, और कर्म योगी बनाया है, हम अपना कर्म निष्ठा से करते हैं, हम, हम, हम अपना कर्म एक्यूरेट करते हैं, अपने बच्चों की परवरिश अच्छी करते हैं, अपने हाँ, परिवार को अच्छी तरह से पालते हैं, अच्छे संस्कार, ये कर्म हम अपना निष्ठा से करते हैं और उसमें हम खुश हैं। ऐसा बोल करके वो तो बैठ गए। लेकिन उसकी बात ने मुझे इतना मजबूर किया कि क्या यही कर्म योग है? और तब मैंने गीता को पढ़ना चालू किया, क्योंकि अगर यही कर्म योग गीता में है फिर तो आज पशु पक्षी भी अपना कर्तव्य निष्ठा से कर रहे हैं। एक कुत्ता भी अपना कर्तव्य निष्ठा से करता है, अपने बच्चे को पालता है, उसको भी शिक-, अ, सी-, सिखाता है। एक पक्षी भी अपने बच्चे को पालते हैं, दाना लेकर आते हैं, उसके लिए खुराक लाते हैं, उसकी परवरिश करते हैं, उसको उड़ना सिखाते हैं। तो क्या वो भी कर्म योगी हो गए? क्या यही कर्म योग की परिभाषा है? तब मैंने गीता को पढ़ना चालू किया और तब मुझे समझ में आया कि कर्म योग किसको कहा, कि स्वधर्म के आधार पर व्यक्ति जब कर्म करता है उसको कहा जाता कर्म योगी बनना, नहीं तो कर्म भोगी बनता है। यानी हर कर्म भोगना का अनुभव कराएगा।
क्योंकि अगर पर धर्म के आधार पर कर्म किया, वैल्यूज के बजाय अवगुणों को लेकर के कर्म किया, तो वो कर्म भोगना का अनुभव कराएगा या प्राप्ति का अनुभव कराएगा? दुख की भोगना का अनुभव कराएगा। तो भगवान ने जो गीता में कर्म योग दूसरे अध्याय में ही अर्जुन को सिखाया कि जो आत्मा के सातों गुण है, जो स्वधर्म है, उस स्वधर्म को प्रैक्टिकली कर्म में अप्लाई करना शुरू करो। ये कर्म योग कितना पावरफुल है ये बताया। तो कर्म योग की परिभाषा खाली कर्तव्य करना, अपने परिवार को पालना, उसको नहीं कहा जाता है। वो तो कैसे भी लोग कर लेते हैं, लेकिन उसके बाद जो फल की प्राप्ति होगी वो भोगना होगी या प्राप्ति होगी, ये हमें डिसाइड कर लेना है कि कौन सी प्राप्ति करना चाहते हैं। तब गीता का एक फेमस श्लोक आता है इसके बाद, और वो श्लोक क्या है? हे अर्जुन, कर्म किए जा, फल की चिंता मत कर। कर्म करने पर तेरा अधिकार है, फल पर नहीं। इसलिए कहा कर्म किए जा, फल की चिंता मत कर। लेकिन आजकल तो हर कोई पहले फल की चिंता करता है। एक छोटे बच्चे को भी आप कहो पानी का ग्लास ले आओ, तो वो भी अपने माँ बाप से पूछेगा क्या मिलेगा, क्या मिलेगा, क्या देंगे जो मैं ये पानी का ग्लास ला करके दूं। और अगर कुछ इंसेंटिव उसको दो तो वो पानी का ग्लास भी लेकर के आएगा। तो आजकल तो हर कोई फल की चिंता पहले करता है। फिर ये गीता का श्लोक रिवर्स हो गया। इसीलिए भगवान ने जीवन जीने की कला में कहा कर्म किए जा, फल की चिंता मत कर। क्यों नहीं करना है? अब उसका रहस्य समझो। उसका रहस्य ये है कि जो कर्म करेगा फल उसकी परछाई बन जाता है। जिस तरह व्यक्ति अपने आप को परछाई से अलग नहीं कर सकता है, जैसे जैसे चलता है परछाई उसके साथ साथ चलती ही है, ऐसे मनुष्य जो कर्म करेगा फल उसकी परछाई है। इसलिए इनसेपरेबल है वो। अच्छा करेंगे तो अच्छा ही मिलेगा, बुरा करेंगे तो बुरा ही मिलेगा। It's inseparable. इसलिए भगवान अर्जुन को कहते तू फल की चिंता मत कर, कर्म पर फोकस कर। और जब कर्म पर फोकस करेंगे, कर्म अच्छा होगा तो फल तो अच्छा ही है, तो फल की चिंता क्यों करता है? Don't focus on the fruits, focus on the karma. कर्म की क्वालिटी क्या है उस पर फोकस करो। स्वधर्म के आधार पर कर्म है। लेकिन तब कई बार कई लोग हमें क्या कहते हैं, बहन जी आज की दुनिया के अंदर जो बुरा कर्म करने वाला है वो तो मौज करता है, अच्छा कर्म करने वाला वो दुख भोगता है।
तो इसीलिए व्यक्ति किस ओर प्रेरित होगा? बुरे कर्म की ओर ही प्रेरित होगा। एक कहानी मुझे याद आती है। एक बार दो व्यक्ति रास्ते से जा रहे थे। एक व्यक्ति बड़ा ईमानदार था, दूसरा बड़ा बेईमान था। दोनों के आपस में कोई पहचान नहीं थी, दोनों अपने अपने रास्ते जा रहे थे चलते हुए। लेकिन जैसे ही आगे बढ़े तो रास्ते के बीचों बीच एक बटुआ पड़ा था। तो बेईमान जो था तुरंत जाता है, उस बटुए को उठाता है और देखता है उसमें हजार रुपया पड़ा है। बड़ा खुश हो गया, आज तो बिना मेहनत के ही पैसे मिल गए। लेकिन फिर उसके मन में आया, इसने भी देखा तो ऑफर करनी चाहिए कि भाई दोनों ने देखा तो जो उसमें माल है आधा आधा बांट लेते हैं। तो उसने ईमानदार से कहा कि देख भाई, ये बटुए के अंदर हजार रुपया पड़ा है, आप 500 रख लो, मैं 500, क्योंकि हम दोनों ने देखा तो 500 500 कर लेते हैं। अब वो तो बड़ा ईमानदार था। उसने कहा कि देख भाई, जिस व्यक्ति का ये बटवा होगा अंदर एड्रेस तो जरूर होगा, अगर उसको देके आएंगे खुश हो जाएंगे, दुआएं देंगा। तो बेईमान ने कहा कि देख भाई, पहली बात तो इसमें एड्रेस है नहीं, अगर होता था तो भी मैं देने वाला नहीं था। कहा क्यों? तो कहा इसलिए कि अगर उसके नसीब में होता था ना तो गिरता ही नहीं था, और गिरने के बाद यहां से पहला नंबर हम ही जा रहे हैं, इसका मतलब ये हमारे नसीब का है तो उसको प्रसाद मान के स्वीकार कर लेना चाहिए। अब उसको ढूंढने का ये टाइम वेस्ट है। कहा तुम नहीं ढूंढ सकते, हम पुलिस वालों को दे देते, उसने कंप्लेन लिखाई होगी। कहा लेकिन अगर उसके नसीब में ही नहीं होगा तो पहुंचेगा ही नहीं। तो बेईमान ने जब ये बात कही तो ईमानदार ने कहा कि देख भाई, मुझे तो नहीं चाहिए, तुम्हें चाहिए तुम पूरा रख लो। कहा ठीक है, मैं तो पूरा रखने के लिए तैयार हूं। बड़ा खुश हो गया, अपने जेब में डाल दिए पूरे हजार के हजार, और अपने नसीब का है प्रसाद मान के स्वीकार कर लिया उसने। जैसे ही थोड़ा आगे बढ़े तो जो ईमानदार था उसको पैरों में इतना जोर से कांटा लगा कि खून निकलने लगा। तो बेईमान उस वक्त उसको कहता है, बड़ी ईमानदारी की बातें कर रहा था ना, तभी ये कांटे लगते हैं। बेईमानी के राह पर चलो, पर्स मिलेगा।
अब उसी समय ऊपर से कुछ देवताएँ गुजर रहे थे। देवताओं ने जब ये बात सुनी तो कहा क्या बात है, ये तो कलयुग के अंदर सब मिलकर के भगवान के पास गए और भगवान से कहा, भगवान ये चित्रगुप्त कुछ गड़बड़ कर रहा है। कहा क्या बात है? तो कहा कि ये दो व्यक्ति जो है ना नीचे, एक बड़ा बेईमान है, एक बड़ा ईमानदार है। बेईमान को पर्स मिल रहा है और ईमानदार को कांटे लग रहा है। होना उल्टा चाहिए कि ईमानदार को पर्स मिलना चाहिए, बेईमान को कांटा लगना चाहिए, उल्टा हो रहा है। चित्रगुप्त जरूर कुछ गड़बड़ कर रहा है। भगवान ने कहा ऐसा तो हो नहीं सकता कि चित्रगुप्त गड़बड़ करे, लेकिन फिर भी अगर आपकी तसल्ली के लिए मैं चित्रगुप्त को बुलाता हूं। चित्रगुप्त को बुलवाया और कहा कि भाई ये दोनों व्यक्ति का अकाउंट लेकर के आओ। दोनों व्यक्ति का अकाउंट लेकर के आया तो देखा कि जो बेईमान था वो पहले बड़ा ईमानदार था, इसलिए पिछला रिकॉर्ड चेक किया तो बड़ा ईमानदार था, और उसकी ईमानदारी के फल स्वरूप उसको इतनी बड़ी प्राप्ति होने वाली थी, एक बड़ी लॉटरी लगने वाली थी, करोड़ों रुपया प्राप्त होने वाले थे। लेकिन वो प्राप्ति के पहले लास्ट टेस्ट, लास्ट टेस्ट उसको देनी पड़ी। और उस समय उसने सोचा ये ईमानदारी के पथ पर चलने से कुछ नहीं मिलने वाला है, और वहां से उसने अपनी डायरेक्शन चेंज कर लिया, बेईमानी का रास्ता अपना लिया। वो सारी प्राप्ति क्षीण होते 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 खाली हजार रुपया बचा था। ईमानदारी का फल खाली हजार रुपया बचा था जो उसको मिल गया और उसी में वो खुश हो गया। लेकिन अगर उसको पता चले कि उसके नसीब में क्या था तो शायद वो अफसोस करता कि बेईमानी का रास्ता मैंने क्यों अपनाया। और जो ईमानदार था वो पहले बड़ा बेईमान था और उसकी बेईमानी के फल स्वरूप उसको बहुत बड़ी कठोर से कठोर सजा प्राप्त होने वाली थी, इतने दुख दर्द की भोगना मिलने वाली थी। लेकिन वो भोगना देने से पहले लास्ट चांस सुधरने का मिलता ही है। इसलिए कहावत है, भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं। और वो लास्ट चांस सुधरने का मिला और वहां से उसने उस अपॉर्चुनिटी को ले लिया, सुधर गया, ईमानदारी के रास्ते पर आ गया। और वो सारी कठोर भोगना जो थी वो भी क्षीण होते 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 सिर्फ एक कांटा चुभने जितना ही सजा रहा हुआ था, इतना ही खाता उसका बचा था। जो बेईमानी वाला खाता उतना ही बचा था। ईमानदारी का फल तो भी बाकी है, इसी तरह बेईमानी का फल उसका बाकी है, ईमानदारी का खाली हजार रुपया ही बचा हुआ था।
जब देवताओं ने ये देखा तो देवताओं ने भगवान से पूछा कि भगवान एक बात बताओ, इतने करोड़ों मनुष्य है, ये चित्रगुप्त हर एक का हिसाब किताब इतना एक्यूरेट कैसे रख सकता है? एक नाम वाले कितने लोग होते तो भी गड़बड़ नहीं हो सकती है। भगवान ने कहा उसका नाम ही है चित्रगुप्त। गुप्त, चित्रगुप्त। कि जब मनुष्य का जन्म होता है ना, इस संसार में जब आते हैं तो गुप्त रीति से अंदर एक कैमरा फ़ीड कर देता है। हर इंसान के अंदर एक कैमरा लगाया हुआ है जो स्टिंग ऑपरेशन करता रहता है, स्टिंग ऑपरेशन करता जाता है। क्या भावना है, किस तरह की भावना है, क्या कर्म है, हर बात का स्टिंग ऑपरेशन होता है। और लास्ट में जब व्यक्ति शरीर छोड़कर ऊपर आता है तो वो उस समय वो कैमरा निकाल करके सारी रील उसके सामने खड़ा कि अब कहाँ बताओ, नहीं तो मनुष्य ऐसा प्राणी है, कर्म करने के बाद ऊपर जाकर कहेगा मैंने नहीं किया। झूठ बोलने में बड़ा होशियार है, कहेगा मैंने नहीं किया, मैंने नहीं किया। इसलिए स्टिंग ऑपरेशन करना जरूरी है उसका। तो चित्र गुप्त, हर कर्म का गुप्त चित्र निकालता जाता है और तब उसका फल भी निश्चित हो जाता है। तब मनुष्य ने पूछा कि हे भगवान इतना तो बता दो, वो कैमरा कहाँ रखा हुआ है? चित्रगुप्त ने। भगवान ने कहा अगर वो बता दिया जाए तो मनुष्य सबसे पहला काम क्या करेगा? ऑपरेशन करवा के कैमरा ही निकलवा देगा। इसलिए चित्रगुप्त, गुप्त रीति से याद रखना, हर कर्म का गुप्त चित्र निकलता जा रहा है, अच्छा कर्म का भी और बुरे कर्म का भी। और इसीलिए कर्म किए जा, फल की चिंता मत कर, मिलना ही है, वो तो परछाई है, है कि नहीं? इसलिए मिलना ही है। फिर आगे भगवान कहते हैं बस दो बातों से सावधान रहना। कर्म करते समय आसक्ति और संग दोष को त्याग कर, सिद्धि असिद्धि में समान भाव रखकर, योग में स्थित होकर निष्काम कर्म कर। ये समत्व भाव, ये बैलेंस, यही तो योग है। योग का मतलब क्या है? योग मीन्स बैलेंस इन लाइफ। जीवन के अंदर संतुलन, समत्व भाव, उसी का नाम योग है। आसक्ति और संग दोष में जब व्यक्ति आ जाता है, उसके प्रभाव में जब आ जाता है, तो इम्बैलेंस क्रिएट हो जाता है लाइफ में। और फिर आगे बताया, समत्व बुद्धि के साथ कर्मों का आचरण कौशल ही योग है। योग का प्रमाण क्या?
जो कर्म व्यक्ति कर रहा है, निष्काम कर्म कर रहा है, ये समत्व भाव से कर रहा है, उसका प्रमाण क्या? कौशल। वो कर्म के अंदर एफिशिएंसी होती है, इतना एफिशिएंट कर्म होता है, इतना सुंदर कर्म होता है वो। तो समत्व बुद्धि के साथ, बैलेंस स्टेट ऑफ माइंड के साथ जो व्यक्ति कर्म का आचरण करता है, उसके जीवन के अंदर कुशलता, यही तो योग है। यह स्पष्ट करता है यही योग है। और इसीलिए भगवान आगे कहते हैं, ये विचलित बुद्धि जिस समय समाधि में स्थिर हो जाएगी, तब तुम योग की पराकाष्ठा के फल अमृत पद को प्राप्त कर लेगा। जीवन के अंदर अमृत पद की प्राप्ति हो जाएँगी, इतना सुंदर वो जीवन हो जाएगा। विचलित बुद्धि, जो हमारी बुद्धि भटक रही है, वो स्थिर हो जाएगी, शांत हो जाएगी, स्टेबल हो जाएगी। और फिर चौपनवें श्लोक से लेकर के स्थिर बुद्धि पुरुष के लक्षण, स्थित प्रज्ञ किसको कहा जाता है? तो भगवान कहते हैं, जब मनुष्य मन में स्थित संपूर्ण आसक्तियों को त्याग देता है, तब वह आत्म से ही आत्मा में संतुष्ट हुआ स्थिर बुद्धि वाला कहा जाता है। ऐसा आत्मतृप्त महापुरुष ही स्थित प्रज्ञ है। आत्मतृप्ति, आत्मसंतुष्टि, जब स्वधर्म के आधार पर कर्म करेंगे तो उसका फल क्या है? आत्मसंतुष्टि। वो विचलित नहीं होता है, वो संतुष्ट होता है और उसकी बुद्धि स्टेबल होती है। दूसरी निशानी बताई कि जो व्यक्ति कछुए की तरह अपनी कर्मेंद्रिय को समेट लेता है, उन्हें इंद्रिय विषयक रसनाओं से हटाना जानता है, वही स्थित प्रज्ञ है। अर्थात समेटने की शक्ति और अंतर्मुखता की धारणा ही आत्म अनुभूति कराती है। जब आत्म अनुभूति व्यक्ति करता है तो उसके लिए अपने आप को अंतर्मुखी सदा सुखी बनाना पड़ता है, कछुए की तरह। आप शिव के मंदिर में जाएँगे ना तो बाहर नंदीगण है, लेकिन जब अंदर जाने के पहले डोर स्टेप पर एक कछुआ होता है और उसको भी प्रणाम करके अंदर जाते हैं। शिव के मंदिर में ये प्राप्त होता है। भावार्थ ये है कि कछुए जैसा जीवन बनाओ। कछुआ जब अपनी इंद्रियों को विस्तार में लाना है, कर्म करना है तो विस्तार में लाता है। जब कर्म पूरा हो जाता है तो अपने आप को संकीर्ण लेता है, सेफ, सेफ पोजीशन में आ जाता है, है ना। तो ये जीवन बनाने की प्रेरणा है। लेकिन आज की दुनिया में फेंगशुई के हिसाब से भी लोग कहते हैं कछुआ एक दूसरे को भेंट करो, कछुआ देने से गुड लक आएगा।
ऐसे हजारों कछुआ आज बिजनेस बन गया। कई लोग कछुए की अंगूठी बना करके पहनने लगे, गिफ्ट करने लगे कछुआ एक दूसरे को, गुड लक आएगा, गुड लक आएगा। ऐसे गुड लक नहीं आता है। गुड लक तभी आता है जब कछुए जैसा हम जीवन बना। कर्म करना है तो इंद्रियों को विस्तार में लाओ, कर्म पूरा हो तो इंद्रियों को संकीर्ण ले लो, अंदर समेट लो। अंतर्मुखी जब बन जाते हैं तो आत्मसंतुष्टि का अनुभव, आत्म अनुभूति करने लगता है, वो गुड लक ले आता है। इसलिए कहावत है, अंतर्मुखी सदा सुखी, बाह्यमुखी सदा दुखी, है ना। बाह्यमुखी सदा दुखी बोल देता है और फिर अफसोस करता है, नहीं बोलता था तो अच्छा होता था। तीसरी क्वालिटी भगवान बताते हैं स्थित प्रज्ञता की, कि जिस प्रकार से तेज हवा पानी पर तैर रही किश्ती को बहा कर ले जाती है, उसी प्रकार कर्मेंद्रिय के वशीभूत मन उसके विवेक को हर लेती है। और जिस व्यक्ति का अपनी इंद्रियों पर अधिकार होता है वो स्थित प्रज्ञ कहलाता है। अपनी कर्मेंद्रिय पर राज्य करने वाला ही अविनाशी ईश्वरीय ज्ञान को जीवन में धारण कर सकता है। और एक बार धारण किया हुआ ज्ञान फिर शाश्वत रूप में अंदर में समा जाता है, है ना। यानी जीवन एक ऐसा, हाँ, कभी-कभी तूफान के बीच में भी हमें ले आता है, लेकिन उस समय जो व्यक्ति कर्मेंद्रिय के अधीन होकर के बहने लगता है उस दिशा में, तो बह गया तो गया। इसीलिए भगवान कहते जिसका कर्मेंद्रिय के ऊपर राज्य होता है, इंद्रिय जीत जो बनता है, जैसे जैन धर्म में कहा जय जिनेन्द्रिय, जितेंद्रिय होने की प्रेरणा इसलिए उन्होंने दी गीता से। गीता में आज से पांच हजार साल पूर्व महर्षि वेद व्यास जी ने ये बात कही कि हे अर्जुन, तुम अपनी कर्मेंद्रिय पर जीत प्राप्त करो, तब तुम अपने माइंड को स्टेबल रख सकेगा, अपने बुद्धि को विचलित होने से रोक सकेगा। तब अर्जुन का एक महत्वपूर्ण प्रश्न जो हमारे मन के अंदर भी उत्पन्न होता है कि मनुष्य की बुद्धि विचलित कैसे हो जाती है, योग परायण बुद्धि माना कॉन्सेंट्रेटेड क्यों नहीं होती है, विचलित क्यों हो जाती है? तो भगवान इतनी सुंदर बात कहता है, विषयों का चिंतन करने वाला पुरुष विषयों में आसक्त हो जाता है। विषय यानी विकृत विषय, विषयों का चिंतन करने वाला पुरुष विषयों में आसक्त हो जाता है, अट्रैक्ट हो जाता है। आसक्ति से कामना उत्पन्न होती है, यानी अनेक प्रकार के चाहिए चाहिए की चाहनाएं उत्पन्न होती है, और कामना पूरी नहीं हुई तो क्रोध की उत्पत्ति होती है।
और क्रोध से अविवेक उत्पन्न होता है, अविवेक से स्मरण शक्ति भ्रमित हो जाती है, और स्मृति भ्रमित होने से योग परायण बुद्धि नष्ट हो जाती है। यह सारा मार्ग बताया, दिस इज द पाथवे. विषयों का चिंतन करने वाला विषयों में आसक्त, आसक्ति से कामना, कामना से क्रोध, क्रोध से अविवेक, अविवेक से स्मृति शक्ति भ्रमित हो गई, और स्मृति शक्ति भ्रमित हो गई तो बुद्धि विचलित हो गई। योग परायण बुद्धि यानी फोकस्ड इंटेलेक्ट नहीं रहते हैं। योग परायण बुद्धि नष्ट हो जाती। योग माना फोकस, कंसंट्रेशन, वो कंसंट्रेशन समाप्त हो जाती और बुद्धि भटकना शुरू हो जाती। इसलिए भगवान अर्जुन को कहते हैं, अर्जुन निष्काम कर्म योग को ही बुद्धि योग कहा जाए, कि तब तुम अपने बुद्धि को फोकस्ड रख सकेगा। और इस अध्याय के अंत में फिर भगवान कहते, योग साधना रहित पुरुष के अंतकरण में निष्काम कर्म युक्त बुद्धि नहीं, उसके अंतकरण में भाव नहीं, और भाव रहित पुरुष को शांति नहीं, अशांत पुरुष को शाश्वत सनातन की प्राप्ति नहीं, सुख नहीं मिलता है। अतः योगी बनने की प्रेरणा भगवान देते हैं और कहते हैं, योग माना क्या? योग मीन्स स्वयं को सुसंस्कृत करने का विज्ञान। It is a science of self discipline. Yoga is a science of self discipline. योग खाली एक्सरसाइज को नहीं कहा जाता है, आसन को नहीं कहा जाता है। योग माना अपनी इंद्रियों को सुसंस्कृत करने का, सेल्फ डिसिप्लिन में लाने का, उसको योग कहा जाता है। It is a science. परेशान मन वाला व्यक्ति कभी खुश नहीं रह सकता है, और अपनी आत्म उन्नति के प्रति उदासीन रहने वाला व्यक्ति वास्तव में अपने ही विनाश के मार्ग पर आगे बढ़ता है। इसलिए हे अर्जुन, तू योगी बन, कर्म योगी बन। अब कहाँ कहा है कि तुम घर बार छोड़ो, कर्तव्य छोड़ो, हाँ, संन्यासी बन जाओ, ये कहा कहीं? कर्म योगी कैसे बनना है, ये बात दूसरे अध्याय में स्पष्ट की। आत्मज्ञान को देते हुए, स्वधर्म का परिचय कराते हुए कर्म योगी बनना, और उससे ही व्यक्ति अपने जीवन के अंदर स्थिरता ला सकता है। ये गीता हमें इंस्पायर करती है।
तो ये था दूसरा अध्याय। शाम को अभी हम देखेंगे तीसरा अध्याय, जिसमें और अधिक कर्म योग को स्पष्ट किया गया है। दूसरा पहलू कर्म योग का हम देखेंगे। ये पहला पहलू स्वधर्म के आधार पर देखा, दूसरा पहलू शाम को देखेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग है और जीवन जीने की कला स्पष्ट करती है कि जीवन कैसे जीना चाहिए। दो मिनट के लिए, दो मिनट के लिए मन को स्वधर्म में स्थित करके देखेंगे। हाँ, जैसे कहा कि मन स्वधर्म में स्थित हो जाए, तो आज जब पता चला स्वधर्म किसको कहा जाता, तो आत्मा के गुण धर्म में हम मन को एकाग्र करेंगे। जैसा सोचोगे वैसा बनोगे, जैसा चिंतन वैसा जीवन। तो चिंतन से उस ऊर्जा को अपने अंदर विकसित करना है। As you think so you become. तो थोड़ी देर के लिए अपने मन को बाह्य सभी बातों से समेट लेते हैं, स्वयं को आत्मभाव में स्थित करते हैं। अंतर्चक्षु से स्वयं को देखो, प्रकृति के मध्य में एक चमकते हुए दिव्य सितारे के रूप में। यह शरीर कर्म करने का क्षेत्र है, मैं आत्मा क्षेत्रज्ञ हूँ। धीरे धीरे मैं आत्मा जीवन के संघर्ष में विजयी होने के लिए स्वधर्म में स्थित होती हूँ। मेरा गुण धर्म शुद्ध पवित्र है। मैं स्वयं को उस पवित्र स्वरूप में देख रही हूँ।
निर्मल, निश्चल स्वरूप, निर्दोष स्वरूप, ये मेरी वास्तविकता है। मैं आत्मा अपने असली स्वरूप में शांत स्वरूप हूँ। मेरा स्वधर्म शांति है। शांति की तरंग महसूस कर रही हूँ। मेरे मन की गति शांत होती जा रही है। शांति का पुंज हूँ। इसी शांति में सच्चा सुख समाया हुआ है। इसी शांति में प्रसन्नता है, परम आनंद है। मैं आत्मा सतचित आनंद स्वरूप हूँ। मेरा सत्य स्वरूप परम आनंद स्वरूप है। मेरी चैतन्यता की अभिव्यक्ति आनंद से है। कितना दिव्य स्वरूप है। मेरे चारों ओर सकारात्मक ऊर्जा का प्रभामंडल देख रही हूँ। सात्विक प्रकृति को विकसित करती हूँ और यह सतो गुण के आधार पर हर कर्म करना है, हर व्यवहार में आना है, हर संबंध को निभाना है।
कितना सुंदर अनुभव है ये। ये गुणों की ऊर्जा का तेज विकसित कर रही हूँ। यही शक्ति जीवन के हर संघर्ष में विजय का अनुभव कराएगी और अमृत तत्व को प्राप्त करने की शक्ति देंगी। ओम शांति शांति शांति।
कर्म करो ऐसे भाई तुम पड़े न फिर पछताना, पड़े न फिर पछताना। कर्म करो ऐसे भाई तुम पड़े न फिर पछताना, पड़े न फिर पछताना। कर्म करो ऐसे भाई तुम पड़े न फिर पछताना, पड़े न फिर पछताना। एक दिन तो धर्मराज को पड़ेगा मुख दिखलाना, पड़ेगा मुख दिखलाना। एक दिन तो धर्मराज को पड़ेगा मुख दिखलाना, पड़ेगा मुख दिखलाना। कर्म करो ऐसे भाई तुम पड़े न फिर पछताना, पड़े न फिर पछताना। कर्म करो ऐसे कर्म करो, कर्म करो ऐसे कर्म करो।
मन में औरों के लिए तुम शुभ संकल्प चलाओ। निंदा करता है जो तुम्हारी, अपना उसे बनाओ। आँखों से कभी बुरा न देखो, पड़े जो आँख झुकाना, पड़े जो आँख झुकाना। आँखों से कभी बुरा न देखो, पड़े जो आँख झुकाना, पड़े जो आँख झुकाना। कर्म करो ऐसे भाई तुम पड़े न फिर पछताना, पड़े न फिर पछताना। कर्म करो भाई, कर्म करो, कर्म करो भाई, कर्म करो। मुख से औरों को दुख देने वाले बोल न बोलो, अपने मुख से ज्ञान रतन भंडारे अब तुम खोलो। कानों से कभी सुनो न ऐसा पड़े जो कान कटाना, पड़े जो कान कटाना। कानों से कभी सुनो न ऐसा पड़े जो कान कटाना, पड़े जो कान कटाना। कर्म करो ऐसे भाई तुम पड़े न फिर पछताना, पड़े न फिर पछताना। कर्म करो ऐसे कर्म करो, कर्म करो ऐसे कर्म करो। ऐसा जीवन हो जो हँसते हँसते घर को जाओ, धर्मराज के आगे तुम निर्भय होकर जाओ। ऐसा हो न खाता अपना पड़े जो वहाँ पछताना, पड़े जो वहाँ पछताना। ऐसा हो न खाता अपना पड़े जो वहाँ पछताना, पड़े जो वहाँ पछताना। कर्म करो ऐसे भाई तुम पड़े न फिर पछताना, पड़े न फिर पछताना। एक दिन तो धर्मराज को पड़ेगा मुख दिखलाना, पड़ेगा मुख दिखलाना। कर्म करो ऐसे कर्म करो। कर्म करो भाई, कर्म करो। कर्म करो, ऐसे कर्म करो।